Hello, how are you all? Hope all doing well. I am Tanushree Rakwal and welcome back to my channel. So guys, आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आप प्रेगनेंसी में पीरियड्स आ सकते हैं या नहीं आ सकते हैं, बिकॉज आप में से ही कई फीमेल्स बहुत ज़्यादा कंफ्यूज रहती हैं इस क्वेश्चन को लेकर भी कि उन्हें समझ नहीं आता इस बार उन्हें प्रेगनेंसी कंसीव हुई है, अगेन उनके पीरियड्स आ गए हैं। तो गाइस, इसे जानने के लिए आपको सबसे पहले ये समझना पड़ेगा कि पीरियड्स कैसे आते हैं, प्रेग्नेंट कैसे होते हैं, जिससे आसानी से आपको खुद ही पता चल जाएगा कि प्रेगनेंसी में पीरियड्स आ सकते हैं या नहीं आ सकते हैं, ये पॉसिबल है या नहीं है प्रेगनेंसी में पीरियड का आना। तो गाइस, आज की वीडियो में हम यही जानने वाले हैं। वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, तो वीडियो में मेरे साथ बने रहिए एंड तक। और वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ गाइस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड बगल में ही बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर दीजिए ताकि ऐसे ही वीडियोज़ के अपडेट आप लोगों तक सबसे पहले पहुँच सके। सो गाइस देखिए, नॉर्मली केस में क्या होता है, फीमेल की मेंस्ट्रुएशन साइकिल के चार फेज़ होते हैं। जो सबसे पहला फेज़ होता है उसे हम कहते हैं मेंस्ट्रुएशन फेज़। इस फेज़ में फीमेल के पीरियड्स चलते हैं, यानी फीमेल की वजाइना से ब्लीडिंग आउट होती है जो नॉर्मली चार से लेकर सात दिन की होती है। इसके बाद यानी पीरियड खत्म होने के बाद ही फीमेल की यूट्रन लाइनिंग बनना शुरू हो जाती है। एंड यूट्रन लाइनिंग बेबी को सपोर्ट करती है। अगर फीमेल की यूट्रन लाइनिंग सही तरीके से बन रही है तो इसका मतलब है फीमेल की बॉडी प्रेगनेंसी के लिए तैयार भी हो रही है। साथ में यूट्रन लाइनिंग में ही एम्ब्रियो इम्प्लांट होता है। अगर एम्ब्रियो सक्सेसफुली यूट्रन लाइनिंग में इम्प्लांट हो जाता है तब जाके फीमेल को प्रेगनेंसी कंसीव होती है। ये सब होता है फॉलिकुलर फेज में। जब फीमेल की पीरियड्स खत्म हो जाती है तो फीमेल का मेंस्ट्रुएशन फेज भी खत्म हो जाता है। उसके बाद फॉलिकुलर फेज स्टार्ट हो जाता है, जिसमें ये सब जो मैंने बताया है वो होता है। इसके अलावा फॉलिकुलर फेज में फीमेल के फॉलिकल्स भी ग्रो होना शुरू हो जाते हैं, क्योंकि फॉलिकल्स में से ही एक मेच्योर एग रिलीज होता है ओव्यूलेशन के टाइम। तो फॉलिकुलर फेज जब खत्म होता है तो फीमेल का चलता है ओव्यूलेटरी फेज। इस फेज में क्या होता है, फीमेल की हर महीने एक ओवरी से एग रिलीज होता है, जो मेच्योर एग है वो रिलीज होता है और फैलोपियन ट्यूब में चौबीस घंटे के लिए इंतज़ार करता है। अगर इस दौरान स्पर्म एंड एग नहीं मिल पाते, स्पर्म एग को फर्टिलाइज नहीं कर पाता, तो ओव्यूलेशन के चौदह दिन बाद फीमेल को पीरियड आ जाती है। जो ओव्यूलेशन का बाद वाला फेज़ होता है उसे हम ल्यूटल फेज़ कहते हैं। ये चौदह दिन का होता है, ये हर फीमेल में फिक्स रहता है। तो गाइस, पीरियड्स आती कैसे हैं ये मैं आपको समझा देती हूँ। जो फीमेल की यूट्रन लाइनिंग पीरियड के बाद से बन रही थी, साथ में जो फीमेल की ओवरी से एग रिलीज हुआ था, ये ओव्यूलेशन के चौदह दिन बाद शेड हो जाता है, जिससे क्या होता है हर महीने फीमेल को क्या होता है पीरियड आ जाती है। अभी आपको समझ आ गया होगा कि फीमेल को पीरियड कैसे आती है। अब मैं आपको समझाती हूँ फीमेल प्रेग्नेंट कैसे होती है। तो गाइस, प्रेग्नेंट ऐसे होती है अगर ओव्यूलेशन के टाइम स्पर्म एंड एग मिल जाते हैं, यानी स्पर्म एग को फर्टिलाइज कर देता है, तो फीमेल का फर्टिलाइजेशन प्रोसेस सक्सेसफुल हो जाता है। उसके बाद क्या होता है, जो एम्ब्रियो होता है, जो sperm cells and egg cells मिलते हैं वो इम्प्लांट होते हैं यूट्रन लाइनिंग में, जिसे मिनिमम छः दिन का टाइम लगता है, मैक्सिमम बारह दिन का टाइम लगता है। जब ये प्रोसेस सक्सेसफुली हो जाती है, जब सक्सेसफुली एम्ब्रियो यूट्रन लाइनिंग में इम्प्लांट हो जाता है, तब जाके फीमेल को प्रेगनेंसी कंसीव होती है। जो यूट्रन लाइनिंग फीमेल की बन रही थी वो सपोर्ट करती है देन बेबी को।
तो अभी आपको समझ आ गया होगा कि प्रेगनेंसी कैसे कंसीव होती है और पीरियड कैसे आती है। सिंपली अगर आप पूछते हैं कि प्रेगनेंसी में पीरियड आ सकते हैं तो आपको अभी समझ आ गया होगा कि प्रेगनेंसी में पीरियड पॉसिबल ही नहीं है। बट गाइस, प्रेगनेंसी में ब्लीडिंग फीमेल को हो सकती है। वो किन किन केसेस में हो सकती है वो भी मैं आपको समझा देती हूँ। तो सबसे पहले गाइस, जब एम्ब्रियो इम्प्लांट होता है यूट्रन लाइनिंग पे तो उस टाइम कुछ केमिकल रिएक्शन होता है, वहाँ पे कुछ खुदाई होती है, तो उस दौरान लाइक 20 टू 25% में इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग नज़र आती है जो पीरियड से बिल्कुल अलग होती है। बट कई बार फीमेल कंफ्यूज हो जाती है इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग एंड पीरियड में, उन्हें लगता है कि उनके दोबारा से पीरियड आ गए हैं। बट गाइज ऐसा नहीं होता, क्योंकि इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग बिल्कुल अलग होती है पीरियड से। वो कैसी होती है उसके लिए मैंने वीडियो बनाया, लिंक मैं ऊपर डाल दूंगी। इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग को समझना आपके लिए ज़रूरी है। अगर आप ये समझ नहीं पाएंगे और आगे चलकर आप कुछ दवाइयाँ ले लेते हैं जिससे आपका बेबी अबॉर्ट हो सकता है, तो प्रेगनेंसी केयर बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाती है प्रेगनेंसी कंसीव करने के बाद। इसके लिए आपको जानना ज़रूरी है कि इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग कैसी होती है। थोड़ा बहुत मैं समझा भी देती हूँ कि इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग क्या होती है। सबसे फर्स्ट ऑफ ऑल उसका जो फ्लो होता है वो पीरियड से बहुत ज़्यादा कम होता है, आपके पूरा दिन भर में कोई पैड नहीं भरता, उसका कलर ब्राउनिश और पिंकिश कलर का होता है, जो मुश्किल से लेके 2 या 3 दिन तक रहते हैं। तो यहाँ पे आपको बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है। ये फीमेल को पीरियड से 2-3 दिन पहले भी हो सकता है, जिनका फीमेल का ओव्यूलेशन लेट होता है तो पीरियड के बाद भी हो सकता है। जो साइन है कि आपने प्रेगनेंसी कंसीव कर ली है, ये आपको इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग हो रही है, ये आपको पीरियड नहीं आ रहा है। बिकॉज कई बार क्या होता है, फीमेल को अगर पता नहीं चलता है, फीमेल समझ लेती हैं कि इस बार भी उन्हें पीरियड आ गया और नेक्स्ट टाइम उन्हें एज सच कोई ब्लीडिंग नहीं होती है, तब जाके उन्हें पता चलता है आफ्टर 2 मंथ्स कि उन्होंने प्रेगनेंसी कंसीव कर ली है। जब वो टेस्ट करती हैं या उनको पीरियड नहीं आता है तो वो टेस्ट करती हैं, देन उन्हें पता चलता है कि उन्हें प्रेगनेंसी कंसीव हो गई है। तब जाके फीमेल को लाइक आप सोच सकते हैं 2 महीने का टाइम हो जाता है और उन्हें लगता है कि उन्हें अभी एक ही महीना कंप्लीट हुआ है, एक ही महीना हुआ है प्रेगनेंसी को, बट तब तक उन्हें 2 महीना कंप्लीट हो जाता है। तो गाइज इसीलिए आपको इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग को समझना ज़रूरी है, जिससे आप आसानी से पता लगा लेंगे कि आपको इस बार प्रेगनेंसी कंसीव हुई है या आपको पीरियड आया है। अलावा गाइज कुछ फीमेल्स को शिकायत रहती है कि उन्हें इंटरकोर्स के बाद स्पॉटिंग हो जाती है। अगर अर्ली प्रेगनेंसी में आपको इंटरकोर्स के बाद स्पॉटिंग हो रही है तो वो क्यों होती है मैं आपको समझा देती हूँ। जब फीमेल को प्रेगनेंसी कंसीव होती है तो फीमेल का सर्विक्स बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाता है, जिसकी वजह से इंटरकोर्स के बाद कुछ फीमेल्स में स्पॉटिंग देखी जाती है। ये नॉर्मल है। अगर स्पॉटिंग से ज़्यादा आपको ब्लीडिंग हो रही है तो इस केस में भी आपको तुरंत डॉक्टर से मिलना चाहिए। इसके अलावा गाइज कुछ केसेस में फीमेल के सर्विक्स में इन्फेक्शन भी हो जाता है ड्यूरिंग अर्ली प्रेगनेंसी। इन्फेक्शन की वजह से सर्विक्स में इन्फ्लेमेशन भी हो जाती है, जिसकी वजह से कुछ फीमेल्स में स्पॉटिंग देखी जाती है डिस्चार्ज के साथ पिंकिश या रेडिश कलर का स्पॉटिंग निकलेगी, जो साइन है इन्फेक्शन का। अगर फीमेल को इन्फेक्शन लग गया है ड्यूरिंग अर्ली प्रेगनेंसी, इस केस में भी आपको तुरंत डॉक्टर से मिलना चाहिए, क्योंकि इन्फेक्शन यूट्रस तक भी पहुंच सकता है। अगर यूट्रस तक पहुंच गया तो गाइस वो एम्ब्रियो को हार्म भी कर सकता है। तो इस केस में भी आप तुरंत डॉक्टर से मिलिए और डॉक्टर आपको एंटीबायोटिक देगा, जिससे फीमेल का इन्फेक्शन बिल्कुल सही हो जाएगा।
इसके अलावा गाइस मिस्ड मिसकैरेज के केस में भी फीमेल में स्पॉटिंग देखी जाती है। मिस्ड मिसकैरेज के केस में क्या होता है, फीमेल के फीटस में हार्ट बीट चले जाती है और ये फीमेल को तब पता चलता है जब सोनोग्राफी होती है। सोनोग्राफी में फीमेल देखती है कि फीटस में हार्ट बीट नहीं है और जिसकी वजह से फीमेल को ये स्पॉटिंग हो रही थी। तो फिर इस केस में क्या होता है, फीमेल की डीएनसी करानी पड़ती है। अगर ऐसा कुछ भी आप फेस करते हैं ड्यूरिंग अर्ली प्रेगनेंसी तो आपको तुरंत डॉक्टर से मिलना चाहिए गाइस। इसके अलावा गाइस अगर फीमेल का मिसकैरेज होता है, उस केस में फीमेल में बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग हो रही है, क्लॉटिंग हो रही है, बहुत ज़्यादा एब्डोमेन पेन हो रहा है, तो इस केस में तो फीमेल को खुद ही पता चल जाता है कि फीमेल का मिसकैरेज हो गया है। इसके अलावा गाइस कुछ केसेस में क्या होता है कि जो एम्ब्रियो होता है वो यूट्रिन लाइनिंग में इम्प्लांट ना होके फेलोपियन ट्यूब में इम्प्लांट हो जाता है, जिसे हम एक्टोपिक प्रेगनेंसी भी कहते हैं। ये फीमेल के लिए बहुत ज़्यादा खतरनाक हो सकती है और इस केस में भी फीमेल में स्पॉटिंग या ब्लीडिंग हो सकती है। इसके अलावा इस केस में एब्डोमेन में बहुत ज़्यादा पेन होता है, सेवियर पेन होता है, बैक पेन होता है, शोल्डर पेन होता है। अगर ऐसा कुछ सिम्टम आप फेस करते हैं तो तुरंत आप डॉक्टर से मिलिए गाइस। तो ये सारे कारणों की वजह से ड्यूरिंग अर्ली प्रेगनेंसी फीमेल की वजाइना से ब्लीडिंग होती है। फीमेल को कभी भी प्रेगनेंसी के दौरान पीरियड नहीं आ सकती, वो आप समझ गए होंगे क्यों नहीं आ सकती है, वो मैंने आपको पहले ही समझा दिया गाइस। तो होप करती हूँ ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा और कुछ हेल्प आपको इस वीडियो से मिलेगी। एंड यही आज का video guys, and thanks for watching this video guys. Will see you soon in my next video. Till then bye.